जय हिंद दोस्तों, Bihar Police सिपाही की परीक्षा के लिए आज की इस वीडियो में जीके जीएस से 50 शानदार प्रश्नों का रिवीजन करने वाले हैं और साथ ही ये 50 क्वेश्चन आपके Bihar Police एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। तो साथियों, आप सभी सेशन को बिना स्किप किए लास्ट तक पूरा ध्यानपूर्वक देखिएगा और आज के इस 50 क्वेश्चन में से आप लोग कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं सेशन के लास्ट में आपको कमेंट करके बताना है। आज आपको टारगेट देते हैं 50 में से कम से कम 35 क्वेश्चन सही करना है। तो चलिए इसी के साथ आज के इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो फटाफट से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। तो देखिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस सिख गुरु को जहांगीर ने मृत्यु दंड दिया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। चलिए आंसर कीजिए, निम्नलिखित में से किस सिख गुरु को जहांगीर ने मृत्यु दंड दिया था? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? तो जो भी बच्चे लाइव चैट में ऑप्शन डी बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है गुरु अर्जुन देव को। याद रखिएगा, गुरु अर्जुन देव को जहांगीर ने मृत्यु दंड दिया था। तो याद रखिएगा यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। गुरु गोविंद सिंह की बात करें तो इनका जन्म होता है 1666 में। कहाँ पर? तो पाटलिपुत्र में होता है और इन्होंने 1699 ईस्वी में खालसा पंथ की स्थापना की थी। इन सारे फैक्टों को ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पूना पैक्ट किस किसके मध्य हुआ था? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? पूना पैक्ट किसके किसके मध्य में हुआ था? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, याद रखिएगा अंबेडकर और गांधी के बीच में होता है पूना पैक्ट। और कब हुआ था? तो डेट भी पूछा जाता है, याद रखिएगा 24 सितंबर 1932 को। ध्यान रखिएगा 24 सितंबर 1932 को गांधी जी और डॉक्टर अंबेडकर के बीच ये समझौता होता है, जिसे पूना पैक्ट के नाम से जाना जाता है। वंदे मातरम के प्रथम संपादक कौन थे? चलिए क्वेश्चन नंबर 3 के लिए आप सभी आंसर कीजिए और साथियों बिल्कुल आपको सोच समझकर आंसर करना है और प्रत्येक स्टूडेंट को नीचे लाइव चैट में अपना अपना आंसर देना है, जिससे आपका प्रॉपर तरीके से रिवीजन भी हो सके। तो यहाँ पे पूछा गया है वंदे मातरम के प्रथम संपादक कौन थे? तो आंसर क्या हो जाएगा? अरविंद घोष। याद रखिएगा पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है अरविंद घोष। लेकिन वंदे मातरम को लिखा किसने किसने है, रचनाकार कौन है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी, इसे भी ध्यान रखेंगे। और वंदे मातरम को पहली बार कब गाया गया था? तो 1896 में। 1896 में कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार गाया गया था वंदे मातरम को। और भारत का जो राष्ट्रगान है जन गण मन, इसे पहली बार कब गाया गया था? आप लोग कमेंट करके बताइए।
आगे देखिए, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों के प्रावधान की संस्तुति निम्नलिखित में से किसने किया था? बहुत ही शानदार लेवल का क्वेश्चन है, चलिए आंसर कीजिए। तो देखिए, मूल कर्तव्य की बात करें तो वर्तमान में टोटल ग्यारह मौलिक कर्तव्य है या फिर मूल कर्तव्य है और इसे रूस देश के संविधान से लिया गया है। मूल कर्तव्य के बारे में संविधान के आर्टिकल इक्यावन का में बताया गया है और भाग पूछे तो भाग चार का में बताया गया है, इसे जरूर ध्यान रखें। और मूल कर्तव्य के प्रावधान की जो संस्तुति है किसने किया था? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है स्वर्ण सिंह समिति ने। देखिए, मूल संविधान में जो ये मौलिक कर्तव्य है ये नहीं था, बाद में इसे जोड़ा गया है उन्नीस सौ छिहत्तर में, जो कि बयालीसवां संविधान संशोधन होता है उन्नीस सौ छिहत्तर में। इसी के तहत संविधान में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ सबसे अधिक ज्वलनशील है? चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच के लिए आंसर कीजिए। और साथियों, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, बिल्कुल फ्री में जाकर आप लोग इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो कौन सा पदार्थ सबसे अधिक ज्वलनशील है? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? नायलॉन, याद रखिएगा बी ऑप्शन में दिया गया है। नायलॉन क्या है? सबसे ज्वलनशील पदार्थ है। अब देखिए यहाँ पर कुछ बच्चे आंसर रेशम बता रहे हैं, जो कि गलत है, रेशम नहीं होगा, यहाँ पर नायलॉन होगा, याद रखिएगा। दिल्ली स्थित शांतिवन समाधि है। चलिए क्वेश्चन नंबर छः के लिए आंसर कीजिए। शांतिवन समाधि स्थल ये दिल्ली में है और यहाँ पर किसकी समाधि स्थल है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है पंडित जवाहरलाल नेहरू की, याद रखिएगा। और यहाँ पे अगर लाल बहादुर शास्त्री की बात करें तो लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल का नाम है विजय घाट। इंदिरा गांधी की समाधि स्थल का नाम है शक्ति स्थल। राजीव गांधी के समाधि स्थल का नाम है वीर भूमि। और एक पूछा जाता है, याद रखिएगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का, जो कि महाप्रयाण घाट है, महाप्रयाण घाट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। चीनी यात्री फाहियान ने भारत का भ्रमण किया। और देखिए, जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से आप सभी सेशन को साथ में लाइक करते चलिए। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर है चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था फाहियान। युद्ध या बाह्य आक्रमण के कारण की गई आपातकाल की घोषणा का संसद द्वारा अनिवार्यतः अनुमोदन होना चाहिए।
तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? एक महीने में। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है, आठ के लिए हो जाएगा एक महीने में। शून्य आधार वाला बजट सर्वप्रथम लागू हुआ था। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ के लिए आंसर कीजिए। शून्य आधार वाला बजट सर्वप्रथम किस देश में लागू हुआ था? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है संयुक्त राज्य अमेरिका में। कहाँ पर लागू हुआ था? संयुक्त राज्य अमेरिका में। संसार में चाय का मुख्य उत्पादक देश कौन सा है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है चाइना। कौन है? चाइना। यूनानी चिकित्सा विज्ञान का जनक किसे मानते थे? चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह के लिए आंसर कीजिए। यूनानी चिकित्सा विज्ञान का जनक किसे मानते थे? तो याद रखिएगा हिप्पोक्रेटस को। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, हिप्पोक्रेटस को। कोरोना किस देश की करेंसी है? चलिए बारह के लिए आंसर कीजिए। कोरोना किस देश की करेंसी है? तो याद रखिएगा स्वीडन की करेंसी का नाम है कोरोना। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। एक पूछा जाता है नगुल ट्रम्प, आप लोग कमेंट करके बताइए नगुल ट्रम्प किस देश की करेंसी है। वृंदावन गार्डन कहाँ पर स्थित है? अब देखिए ऑप्शन में वृंदावन भी दिया गया है, इसका मतलब आंसर वृंदावन नहीं होगा। यहाँ पर देखिए वृंदावन गार्डन है, तो कंफ्यूज करने के लिए इस तरह से दिया जाता है ऑप्शन में। तो याद रखिएगा ये मैसूर में है। वृंदावन गार्डन कहाँ पर है? मैसूर में है। याद भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचन के लिए योग्यता की निम्नतम उम्र क्या है? देखिए अब तक ये क्वेश्चन आपको याद हो गया होगा, हमने आपको बहुत बार बताया है। चलिए बिल्कुल सही आंसर दिए हैं। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? पैंतीस वर्ष। याद रखिएगा राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल, इन सभी के लिए क्या है? पैंतीस वर्ष है। नटराज की प्रसिद्ध कांस्य मूर्ति उदाहरण है। चलिए सोलह के लिए आंसर कीजिए। और साथियों आप लोग डेली क्लास को अटेंड कीजिए। क्लास का टाइमिंग है डेली रात आठ बजे से, और इसके बाद एक क्लास रात साढ़े आठ बजे है, तो इस क्लास को भी आपको ज़रूर देखना है। रात साढ़े आठ बजे की क्लास में एडिटोरिया बुक से प्रैक्टिस सेट कराया जाता है, जो कि Bihar Police एग्जाम के लिए और Bihar SSC inter level exam के लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। तो नटराज की जो प्रसिद्ध कांस्य मूर्ति है ये किस काल का उदाहरण है? तो याद रखिएगा चोल काल का। डी ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब है। मोहम्मद गोरी कहाँ का शासक था? चलिए बिल्कुल टॉप लेवल का क्वेश्चन है, आंसर बताइए। मोहम्मद गोरी ये कहाँ का शासक था?
सही जवाब है अफगानिस्तान का शासक था मोहम्मद गोरी। पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठों की पराजय के बाबत निम्नलिखित पर विचार कीजिए। चलिए सभी ऑप्शन को देख लीजिए सही से। तो अठारहवें क्वेश्चन का यहाँ पर आंसर क्या होगा? देखिए, पानीपत का तीसरा युद्ध जो कि हुआ था 1761 में। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन में दिया गया है सदाशिव राव की कूटनीति गलतियाँ, अहमद शाह अब्दाली का उत्कृष्ट सेनापतित्व। यहाँ पे पूछा पहले क्या गया देख लेते हैं इसमें मराठाओं सॉरी मराठाओं की हार के कारण कौन कौन से थे। तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है, सदाशिव राव की कूटनीति गलतियाँ, अहमद शाह अब्दाली का उत्कृष्ट सेनापति ये भी सही है, मराठा सेना में बहुत से अनाड़ी लड़ाकुओं का होना ये भी सही है, मराठा सेना के एक सेना नायक इब्राहिम खां गार्दी की गद्दारी ये गलत है। तो हार का जो कारण है यही तीनों है जो कि ए ऑप्शन में दिया गया है, याद रखिएगा। आगे देखिए, मुगल वंश का जो संबंध बहादुर शाह जफर से था वही संबंध लोदी वंश का किससे था? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, 19 के लिए आंसर क्या हो जाएगा? इब्राहिम लोदी, याद रखिएगा। सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, इब्राहिम लोदी, याद रखिएगा। लोदी वंश दिल्ली सल्तनत का आखिरी वंश है और लोदी वंश का आखिरी शासक कौन है? तो इब्राहिम लोदी, जो कि 1526 में पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर के द्वारा पराजित हुआ था। आगे देखिए, पंडित भीमसेन गुरुराज जोशी है। चलिए आंसर कीजिए। देखिए अभी भी कुछ स्टूडेंट को ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया होगा, बता देते हैं। देखिए मुगल वंश का जो संबंध बहादुर शाह जफर से बोला गया है, तो सबसे पहले बहादुर शाह जफर ये कौन था? तो मुगल वंश का अंतिम शासक था। उसी प्रकार से लोदी वंश का अंतिम शासक क्या होगा? तो इब्राहिम लोदी होगा। लोदी वंश की स्थापना किया था बहलोल लोदी ने। तो 20 के लिए आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे बताइए? पंडित भीमसेन गुरुराज जोशी है। तो यहाँ पर इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, हिंदुस्तानी गायक है। कौन है? हिंदुस्तानी गायक है, याद रखिएगा। अज्ञात सैनिकों का स्मारक भारत में कौन सा है? ऑप्शन ए में है Gateway of India, B option India Gate, तीन मूर्ति या फिर जालियांवाला बाग है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, ये क्या है? इंडिया गेट है, याद रखिएगा, इंडिया गेट है। पंडित किशन महाराज निम्नलिखित वाद्य यंत्र के प्रमुख वादक है। तो यहाँ पर इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, तबला वादक है पंडित किशन महाराज, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मदुरै किसकी राजधानी थी?
चलिए सिंपल सा क्वेश्चन है, पांड्यों की राजधानी थी मदुरै। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने किया था? तो दंती दुर्ग ने किया था। निम्नलिखित धातुओं में से किसे सिंधु घाटी के लोग नहीं जानते थे? चलिए 24 के लिए आंसर कीजिए। बिल्कुल इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? निम्नलिखित धातुओं में से किसे सिंधु घाटी के लोग नहीं जानते थे? तो बिल्कुल सही आंसर दिए हैं, लोहा को नहीं जानते थे। अकबर के शासन के दौरान राजस्व प्रणाली किसके हाथों में थी? सही जवाब है टोडरमल। किसके हाथों में थी? टोडरमल। टोडरमल मुगल शासक अकबर का कौन था? तो वित्त मंत्री था, जिसे राजा की उपाधि से भी सम्मानित किया गया था। कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? तो ये क्वेश्चन खास नहीं है आपके एग्जाम के लिए, आंसर बता देते हैं। तो कर्नाटक संगीत का जो पितामह है ये कहा जाता है किसे? तो पुरंदर दास को। और कर्नाटक का जो नृत्य है याद रखिएगा, ये है यक्षगान। यक्षगान नृत्य नाट्य शैली है कर्नाटक का। अलेक्जेंडर की भारत से लौटने के उपरांत 323 बीसी में कहाँ पर मृत्यु हुई थी? तो यहाँ पर इसका सही जवाब क्या है? 27 के लिए डी ऑप्शन बेबीलोन में। कहाँ पर हुई थी? बेबीलोन में। डी ऑप्शन आपका सही जवाब है, बेबीलोन में। सिकंदर की बात करें तो किसका शिष्य था? अरस्तु का शिष्य था सिकंदर, याद रखिएगा। और सिकंदर का सेनापति कौन था? तो सेल्यू-, सेल्यूकस निकेटर था। चलिए आगे बढ़ते हैं और मृत्यु ध्यान रखना है 323 बीसी यानी ईसा पूर्व में हुआ था बेबीलोन में। निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसे प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से पुकारा जाता है? तो इसका सही जवाब है शाहजहां को। किसे पुकारा जाता है? शाहजहां को। निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र बिना तार का है? चलिए 29 के लिए आंसर कीजिए। सितार तो होगा नहीं क्योंकि इसमें तार होता है, गिटार भी नहीं होगा। तो यहाँ पे पूछा गया बिना तार का कौन सा है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है ऑप्शन सी ट्रम्पेट। याद रखिएगा गिटार, सितार, वायलिन में तार का इस्तेमाल होता है जबकि ट्रम्पेट में तार का इस्तेमाल नहीं होता है। चित्रकला की गांधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था?
और देखिए, जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि सेशन को आप सभी साथ में लाइक करते हुए चलिए। तो यहाँ पर इसका सही जवाब है महायान संप्रदाय। ध्यान रखना है, महायान संप्रदाय। गांधार शैली और मथुरा मथुरा शैली का जो विकास है किसके शासनकाल में हुआ था, ये भी पूछा जाता है। तो कनिष्क के शासनकाल में। यहाँ पे पूछा गया है कि चित्रकला की जो गांधार शैली है इसका सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था, तो महायान संप्रदाय के द्वारा। इसे जरूर ध्यान रखें। सलारजंग संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? तो याद कर लीजिए, इस तरह के क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है। सलारजंग संग्रहालय कहाँ पर है? तो हैदराबाद में है। निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य स्त्री पुरुष दोनों का नृत्य है? तो यह है घूमर नृत्य। कौन सा है? घूमर नृत्य। हीनयान और महायान संप्रदायों का जन्म निम्नलिखित में से किसमें हुआ था? तो जैसे कि आप सभी जानते हैं, हीनयान और महायान बौद्ध धर्म के दो संप्रदाय हैं। तो बौद्ध धर्म जो दो भागों में बटा था किस बौद्ध संगति में? तो हमने आपको बताया था चौथी बौद्ध संगति में, जो कि डी ऑप्शन में दिया गया है। ये कश्मीर के कुंडल वन में हुआ था कनिष्क के समय में। सम्राट अकबर ने निम्नलिखित में से किस महल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में करवाया था? सही जवाब है पंचमहल। पंचमहल को ही हवा महल भी कहा जाता है। भारत के निम्नलिखित प्राचीनतम सिक्कों पर किस, सॉरी, सिक्कों पर शासकों के नाम एवं उनके शरीर के ऊपरी भाग के चित्र बने हुए हैं। तो कौन से सिक्के में? तो यहाँ पर इसका सही जवाब क्या होगा? तो याद रखिए गुप्त सिक्के में। सी ऑप्शन यहाँ पर सही है, गुप्त सिक्के में। अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया था? ये क्वेश्चन Bihar Police में पूछा जा चुका है। तो अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो याद रखिएगा महात्मा गांधी के द्वारा। किसके द्वारा? महात्मा गांधी के द्वारा। गांधी जी के नाम के आगे महात्मा जोड़ा गया था। चलिए किस समय जोड़ा गया? तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा? चंपारण सत्याग्रह के दौरान। पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है। महात्मा गांधी को सबसे पहले महात्मा कहकर किसने पुकारा था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने। और महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहकर संबोधित किया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने। जबकि सुभाष चंद्र बोस को सर्वप्रथम नेताजी किसने कहा था? तो एडोल्फ हिटलर ने। सारे फैक्टों को जरूर ध्यान रखें।
भारतीय शिक्षा व्यवस्था के संबंध में चार्ल्स वुड डिस्पैच किस वर्ष में भारत आया था? चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर कीजिए। तो ये आया था अठारह सौ चौवन में, पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। अंग्रेज सरकार ने किस वर्ष बिहार को अलग प्रांत बनाया था? तो साथियों अंग्रेज सरकार ने किस वर्ष बिहार को अलग प्रांत बनाया था? तो याद रखिएगा यहाँ पर सही जवाब है 1912 में। 22 मार्च 1912 को बिहार की स्थापना होती है। बिहार को अलग किया गया था कहाँ से? तो याद रखिएगा बिहार को बंगाल से अलग किया गया था। फिर 1936 में बिहार और उड़ीसा अलग होता है और फिर लास्ट में 15 नवंबर 2000 को बिहार झारखंड अलग होता है। वर्तमान में बिहार में 9 प्रमंडल है और 38 जिले हैं। नमक सत्याग्रह के दौरान निम्नलिखित में से कौन गांधी जी से जुड़े थे? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही जवाब है सरोजनी नायडू, याद रखिएगा। 1943 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की अंतकालीन सरकार के गठन को उद्घोषित किया था कहाँ पर, जिसको आज़ाद हिंद कहा जाता है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, सिंगापुर में। कहाँ पर? सिंगापुर में। सबसे पहले हमारा राष्ट्रीय गान कब और कहाँ पर गाया गया था? तो हमारा राष्ट्रीय गान क्या है? जन गण मन, जिसके रचयिता कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर। और पहली बार गाया गया था कलकत्ता में। और कब? तो 27 दिसंबर 1911 को। भारत के संविधान में मौलिक अधिकार, चलिए आंसर कीजिए। तो भारत के संविधान में मौलिक अधिकार मूल संविधान का हिस्सा था, बिल्कुल सही है। चौथे संशोधन द्वारा जोड़ा गया था, गलत है। संसद द्वारा उन्नीस सौ बावन में जोड़ा गया था, यह भी गलत है। बयालीसवें संशोधन द्वारा जोड़ा गया था, यह भी गलत है, क्योंकि मौलिक अधिकार मूल संविधान का ही भाग है। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो यहाँ पर 44 का आंसर क्या हो जाएगा, कौन करता है? तो याद रखिएगा राज्यपाल करता है। भारतीय गणतंत्र में किसी राज्य की सदस्यता है? तो 45 के लिए यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? अनिवार्य है। भारतीय गणतंत्र में किसी राज्य की सदस्यता क्या है? अनिवार्य है। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा पक्ष यूएसए के संविधान के समान है? यानी कौन सा यहाँ पे दिया गया है ऑप्शन में जो कि अमेरिका देश के संविधान से लिया गया है।
तो सिंपल सा क्वेश्चन है, मौलिक अधिकार को लिया गया है। मौलिक अधिकार को भाग तीन में और अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस में रखा गया है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व को भाग चार में रखा गया है और छत्तीस से लेकर इक्यावन तक में, और इसे आयरलैंड देश के संविधान से लिया गया है। कौन सी नदी दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है? तो दक्षिण भारत की गंगा कावेरी कहलाती है, लेकिन अगर दक्षिणी गंगा पूछे तो आंसर हो जाएगा गोदावरी। दोनों में बहुत ही फर्क है। दक्षिण भारत की गंगा कावेरी, लेकिन दक्षिणी गंगा गोदावरी या फिर वृद्ध गंगा गोदावरी। इन सभी फैक्टों को ध्यान रखना है। चलिए, किस राज्य की सीमा चीन से जुड़ी हुई है? और साथियों, गोदावरी नदी की कुल लंबाई पूछे तो चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है, जो कि दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। तो अड़तालीस के लिए आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। ये पूर्वी राज्य है भारत का सबसे, अरुणाचल प्रदेश। भारत में झूम कृषि जुड़ी हुई है। तो उनचास के लिए आंसर क्या हो जाएगा? जनजातीय आदिवासी लोगों से। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है। और झूम कृषि जो है आमतौर पर पर्वतीय क्षेत्रों में किया जाता है। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ पर स्थित है? तो पचास के लिए आंसर यहाँ पे हो जाएगा पेराम्बूर में स्थित है, पहला ऑप्शन याद रखिएगा। तो चलिए साथियों, आज के लिए इतना ही। अब आप लोग फटाफट से कमेंट करके बता दीजिए आपने आज के इस पचास में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं। अगर आपका पचास में से कम से कम पैंतीस से चालीस क्वेश्चन भी सही हुआ है तो आपकी तैयारी बहुत ही बेहतरीन है। इसी तरह से आप लोग तैयारी कीजिए। तो देखिए, सेशन पसंद आया हो तो जाने से पहले सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। यहाँ पर नीचे देख सकते हैं आंसर दिया गया है और ये पीडीएफ आपको कहाँ पर मिलेगा तो टेलीग्राम पर मिलेगा।